अब मैं लेलिया भगोने में पानी और इसको मैं थोड़ा सा उबालाने दूंगी और इसे मैं डाग दिया एक चमर चीनी डालने से जुए है इसका रंग जो है अच्छा बना रहता है ग्रीन का ग्रीन रहता है फ्रेश रहता है काले नहीं पड़ते हैं तो मैंने पालक को ढालती है और पालक को जाला देर तक नहीं आपालने और शिर पास मिनटे लिए अब गया सब्द करती है और यह अब ठंडे पानी में मैं इसको पालक को मैं डाल दूंगी आण आप जोंगी टालने के आटसाथ मैं डाल जूंगी माथ में आअिसमें डाल जूंगे दसी दोस्तु का जर अचे अलूंगी में जिएared अश्वन का ऑन इंटसाय और ती बहुत अच्छा रहता है और इसका आश्ञेड गोतूंट का रहता है एक थेa पीरा दाल चेनी लॉंग एंड टेज पत्ता और साबुत लाल मिश डाल दिया मैंने थोड़ा से इसको पकने दूँगी और इसमें लस्टन अद्रक और यह रिमिश पहले मैं लस्टन को डालूंगी थोड़ा साथ ब्राउन हो जाए फिर अद्रक भी साथ साथ डाल दूगी औ अब शाथ में डाल जाए इसके प्याज अब यह थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक पकाना इसको अब इसमें डाल जाए कश्मीर लाल मिश थोड़ी से हल्दी डाल दी है मैंने इसमें चाची जो कलर है वह बहुत अच्छा आ जाएगा इससे एक टमाटर लिय अब मैं इसको पांच मिनट ले ढख दूंगी यह थी कीशेल छोड़ दिया है कि अब इसमें डाली में कस्तूरी में थी कस्तूरी में थी जो है इसका स्वाथ बहुत ही अच्छा आता है और जो ढाबे वाले हैं वह मोच्तूरी में जरूर डालते हैं सब्जी में मैं भी कस् दही खटी ने डालनी है बिल्कुल फ्रेश डालनी है मीठी होनी चाहिए और इसको तेज आज पर मैं फटा फटी लाजूंगे तक दही फटे ना यह देखिए अब मैं इसको फटा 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 ने ढख दूंगी यह देखिए कितना अच्छा कलर आया इसका देखिए तो जो कि अपरेट हो गया है अब यह जो मैने मिक्से में पीसर था फालक करीष था भूमिण के इंदा क्ड़ा जाला है अब जैसको कि मैयद्क्रियूंगरा अक्षिए करी α। अब इसको मैं धखके पकनेगले सोड़े छोड़ जूँगी 15 मिनट के लिए अभी मैंने पनीर के क्यूब स्काट लिया थे अभी फ्राइपर में मैंने सोड़ सा देशी घी डाल दिया इसमें और डिफाइन डाल दिया था इसको शैलो फ्राइए करूंगी हलका सा डीप फ्रा अन्दर है तो वह भी डाल सकते हैं और से में और थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी कश्मीरी लाल मिट अब यह देखिए मैं जो पनीर है वो थोड़ी छोड़ी ब्राउन हो गया और यहां पर मेरे जो पालक जो था वो भी एड़ी हो गया है काफी हद तक पक चुका है आप मैं इसके अंदर एक चमट के करीब मलाई डालूंगी अगर आप इस घर में जो मलाई होती है आप वही डाल दीजिए ने तो आप बहार से भी आप खरी सकने हैं अमोल वगरा की और इसमें आदर चमट मैंने डाला है गरम मसाला आप मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँंगी मिक्स करने के बाद इसको मैं दस मिनट के लिए ठक दूँंगी ताकि जो इसका जो सेपरेट हो जाए और यह देखिए कितना गाढ़ा हो ठीक हो गया यह मेरा जो है सब्जी और यह जो तेज पत्यास को मैं बहार निकाल दूँगी चीके विसका कोई काम नहीं है फ्लेवर आ गया है उसके अंदर यह देखिए सब्जी देखिए पेल कितना अच्छा लग रहा है यह देखिए यह थोड़ सा पनीर था इसको मैं आपर से कारिंट कर लूँगी यह देखिए मेरी सब्जी हो गया रेडी